दोस्तों आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर दोस्तों चलिएं आपसे एक बेहत आसान सवाल पूशते हैं आपको गोरी लड़कियां आकरसक लगती हैं? काले रंग की लड़कियां या फिर गिहुए रंग की? दोस्तों सोचिए और सोचकर आराम से जबाब दीजिए क्यूंकि आपके पसंद के रंग पर ही हम आपको ये बताने जा रहे हैं कि जिन लड़कियों को आप पसंद कर रहे हैं उनका सोभाव कैसा है? उनका मिजाज कैसा है? और उनका चरित्र कैसा है? जी हां दोस्तों आज के वीडियो में हम आपको बताएंगी कि औरत की तोचा से पहचानों कि उसका चरित्र कैसा है तो इसके लिए आपको वीडियो अंतक देखना है और अच्छी तरह से समझना है लेकिन उसे पहले आप वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाते हैं और इसी तरह के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वेल आइकन को प्रेस कीजिए तो चलिए दोस्तों आज का इंट्रेस्टिंग वीडियो अब शुरू करते हैं दोस्तों जीवतिस विद्या में सामुद्रिक शास्तर का नाम प्रमुक्ता के साथ लिया जाता है तो चाके रंग से इस्तरी के स्वभाव का आकलन भी इसी विद्या की एक शाखा है दोस्तों इस्तान प्राकरति जल्वाई और मानब जिन्स के आधार पर सामन्ता तीन लंके इस्किन कलर हैं पहला है गिहुआ, गहरा और गोरा प्राचलित हैं जिनके आधार पर आप किसी विद्यक्त के सोभाव की जाच और उसके चरित की जाच कर सकते हैं दोस्तों वीडियो में रोचक तत्य बताने से पहले हमें एक बात साफ कर दें हम आपको जो भी तत्य बताएंगे वो कोई हमारे अपने निजी बिचार नहीं है बलके भारत के प्रसिंद गिरंथ जियूति शास्त्र में ये सब लिखा हुआ है तो चलिए दोस्तों वीडियो क कांटीनू करते हैं दोस्तों जिन लोगों की तोचाकारन गहरा सामला होता है वा सोभाव से बेहत मिहन्ती और शारीरी रूप से स्वस्त रहते हैं दोस्तों इनका मानसिक विकास इसलिए ज्यादा बहतर तरीके से नहीं हो पाता है क्योंके ये लोग सामाजिक रिवाजों और परंपराओं से दूर रहते हैं दोस्तों इसी बजे से ये लोग अकेले रह जाते हैं ये लोग मिहन्ती भी बन सकते हैं उग्र भी और कभी कबार परिस्तितियां ज्यादा खराब हों तो ये लोग अपरादी भी साबित होते हैं दोस्तों अगला पॉइंट है बे इस्त प्रेम में वे त्याग की भाबना रखती हैं और इन पर आप आख बंद करके भरोसा कर सकते हैं दोस्तों अंगला पॉइंट है गोरी तुचा गोरी तुचा को दो स्रेनियों में विभाजित किया जा सकता है पहली स्रेनियों है गोरा और गुलाबी जिसे हलका पिंक कह सकते हैं इस रंग वाली महिलाएं देखने में बेहद आकरसक होती हैं ये बहुत बुद्धिमान और पढले लिखने की शौकीन होती हैं दोस्तों दूसरी स्रेनियों है पेल यानि पीले और सफेद का मिसरा इस रंग वाली महिलाएं सोभाव से बिनर्म गंबीर और धैरबान और बिल में नड होती हैं दोस्तों जानकारों की माने तो बेमहिलाएं जो गोरी होती हैं अपने साती के पृति समर्पित और बहुत ही भागिसाली कही जा सकती हैं दोस्तों बहुत ही कम ऐसा होता है जब इने जीवन में आर्थिक परेशानियों का सामना करना पड़े दोस्तों जानकारों के इनुसार इस संसार में सबसे ज़्यादा तादाद गिहुए रंग वाले लोगों की है गिहुए रंग को भी दो स्रेणियों में बाटा गया है पहली स्रेणी जो गोरे रंग की तरफ जुखाव रखते हैं ऐसे लोग जिनका रंग गिववा होते हुए भी थोड़ा गोरा दिखता है। वे लोग महिंती और कभी कबार बेहद आलसी हो जाते हैं। दोस्तों दूसरे स्रेणी में बे लोग आते हैं जिनका गिववा रंग जादा काले की तरब दिखता है। ये लोग धैर और सहन सक्ती के मामले में पिछड जाते हैं ये लोग अपने आस पास किसी भी परकार की नान सेंट बरदास नहीं कर पाते हैं दोस्तों जिन महिलाओं का रंग ना तो काला और ना गोरा होता है वे धार्मिक कार्यों में रुची रखती हैं दोस्तों ये महिलाओं गरस्ती समाल कर रखती हैं मागने से ज़्यादा देने में विस्वास रखती हैं लाइफ में ज़्यादा टेंसन ना लेने वाली ये महिलाओं बिसुसनी भी होती हैं तो दोस्तों हमने आपको ये बता दिया कि तोचा के रंग के आधार पर महिलाओं का सोभाओ निर्भर करता है अब आपकी प्रेमिका या गर्ड फ्रेंड का रंग क्या है उनका रंग और ब्योहार जो हमने पंक्तियां आपको बताई हैं उनके साथ कितना मेल खाता है या अपने निजी विचार नहीं है बलके भारत के प्रसिद्ध गरंत जीवतिर सास्तर में ऐसा महिलाओं के बारे में लिखा हुआ है दोस्तों मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में तब तक आप रहिए इस्टे मोटिवेट इस्टे फेरलेस जैहिंद